नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 1 जून 2023 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर। वार के स्वामी देवगुरु बृहस्पति को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के panchang की। आज गुरुवार है, ज्येष्ठ मास शुक्ल पक्ष की आज द्वादशी तिथि है, जो दोपहर एक बजकर के उनतालीस मिनट तक है और इसके पश्चात त्रयोदशी है। चित्रा नक्षत्र प्रातः छह बजकर के अड़तालीस मिनट तक और इसके पश्चात स्वाति नक्षत्र है। वरियान योग बालवकरण है। बात होगी panchang की। चंद्रमा आज तुला राशि में रहेंगे और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के उनतीस मिनट से दोपहर बारह बजकर के तेईस मिनट तक का होगा। वहीं राहुकाल दोपहर एक बजकर के तीस मिनट से तीन बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। ये अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहुकाल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। प्रिय दर्शकों, आज निर्जला एकादशी का पारण है और आज प्रदोष व्रत भी है। संतति की कामना रखने वाले नवदंपतियों को चाहिए कि प्रदोष काल में वो भोलेनाथ की विधिवत आराधना करें। प्रिय दर्शकों, दिव्य महाप्रयोग में आज एक दिव्य ज्योतिषीय सूत्र पर चर्चा होने वाली है जो कि बेहद ज्ञानवर्धक है। तो दिव्य महाप्रयोग की बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। गुरु, राहु और बुध ये तीन ग्रह युति बनाकर मेष राशि में संचरण कर रहे हैं, तो वहीं सूर्य वृषभ में, मंगल और शुक्र युति बनाकर कर्क राशि में संचरण कर रहे हैं, तो वहीं केतु और चंद्रमा युति बनाकर तुला में और शनिदेव यथावत कुंभ राशि में संचरण कर रहे हैं। ये है ग्रह स्थिति।
गोचर कुंडली में आज चंद्रमा प्रातःकाल थोड़ी देर के लिए मंगल के नक्षत्र में, लेकिन इसके पश्चात पूरे दिन राहु के नक्षत्र में रहेंगे। तो गुरुवार का दिन है और राहु के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण है। कौन सी वो राशियां हैं जिनके लिए आज का दिन बेहद खास होने वाला है और कौन सी वो राशियां हैं जिन्हें आज बेहद सचेत रहने की आवश्यकता है, कौन सी वो राशियां हैं जिन्हें आज अपने सभी नए कार्य प्रारंभ करने चाहिए और कौन सी वो राशियां हैं जिन्हें अपने नए कार्य प्रारंभ करने से बचना चाहिए और कौन सा उपाय है जिसे करके आप आज इस दिन को श्रेष्ठ बना सकते हैं। इन सभी विषयों की चर्चा आगे हम राशिफल में करेंगे। तो ये है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया, यानी dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्मराशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। प्रिय दर्शकों, सबसे पहले तो मैं बता दूं, 6 जून दिन मंगलवार, कौन कौन सा मुहूर्त हमें प्राप्त हो रहा है इसकी हम चर्चा कर लेते हैं। तो प्रसूतिका स्नान का मुहूर्त मिल रहा है, कन्या वरण का मुहूर्त मिल रहा है, मछली पालन से संबंधित कोई कार्य करना है तो इन सभी कार्यों के लिए मुहूर्त दस बजकर के बीस मिनट से दोपहर बारह बजकर के चौंतीस मिनट के बीच का मुहूर्त है। इसके पश्चात फिर उस दिन दूसरा और कोई मुहूर्त नहीं है। चलिए चलते हैं दिव्य महाप्रयोग की ओर। प्रिय दर्शकों, जन्म कुंडली में दूसरे विवाह का विचार किस भाव से होता है, यह प्रश्न प्रायः लोगों के मन में उत्पन्न होता है। आज ये जो चर्चा लेकर के आप सबके सम्मुख उपस्थित हुआ हूं, ये केवल ज्योतिषीय नहीं है, ये पूरा का पूरा विषय है। राशिफल के इस दिव्य महाप्रयोग में हम इसे समझने का प्रयत्न करेंगे। प्रिय दर्शकों, ये बहुत से दर्शक मेरे जानते हैं, जो नहीं जानते हैं वो भी जानी जाएं आज कि जन्म कुंडली में दूसरे विवाह की चर्चा अगर होती है तो कहा गया है कि नवम भाव से उसका विचार करिए। मैं दो बातें यहां पर पहले अपनी रखना चाहता हूं, फिर हम इस विषय को और आगे लेकर के बढ़ेंगे। पहले यह सवाल खड़ा होता है कि क्या किसी कुंडली में दो विवाह के योग होते हैं, या ऐसी बहुत सी कुंडलियां देखने में आई हैं जिनकी कुंडली में दूसरे विवाह का कोई योग तो नहीं था, उनका दूसरा विवाह हुआ है। प्रिय दर्शकों, जन्म कुंडली में दूसरे विवाह का नहीं, वरन दाम्पत्य जीवन में परेशानी या विच्छेद की स्थिति उत्पन्न होने के योग होते हैं। अब जब इस तरह की परिस्थिति हो तो सीधी सी बात है कि लोग दूसरे विवाह की ओर विचार करते हैं। जन्म कुंडली के सप्तम भाव पर तीन जन्म कुंडली में विच्छेदात्मक ग्रह कहे गए हैं। कौन कौन? तो सूर्य, शनि और राहु, ये तीनों विच्छेदात्मक ग्रह हैं। इसके अलावा कोई ग्रह विच्छेद नहीं कराता, परिस्थिति के अनुसार वो अपना प्रभाव देता है। जैसे द्वादशेश आकर के सप्तम में बैठे तो द्वादश भाव भी व्यय का है, दूरी का है, तो ये भी दाम्पत्य जीवन में दूरी उत्पन्न कर देता है। लेकिन वो विच्छेद की बात जैसे ये तीनों ग्रह करते हैं वैसा विच्छेद नहीं कराता। अब दूरी भी विच्छेद है, इसीलिए उस भाव को हम बुरा कह सकते हैं, उसके प्रभाव को हम बुरा कह सकते हैं। तो सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि किसी कुंडली में दूसरे विवाह की कोई बात नहीं होती, बात तो बस एक ही विवाह की होती है। अगर नहीं होती तो पहला प्रश्न खड़ा हो जाएगा कि फिर कुंडली मिलान, जिस हम कुंडली मिलान की चर्चा करते हैं, कुंडली मिलापक की चर्चा करते हैं, फिर वो तो मैं बेमतलब हो गया, फिर वो क्यों मिलान हम कहें करना जब दूसरे विवाह का योग होता है। तो सबसे पहली बात कि दूसरे विवाह का योग नहीं होता, एक। दूसरा, अब बहुत सी ऐसी कुंडलियां हैं जिनमें दाम्पत्य जीवन बिल्कुल पीड़ित अवस्था में हो, सप्तम भाव पर तीनों के तीनों विच्छेदात्मक ग्रह का प्रभाव हो, तो ऐसी अवस्था में दाम्पत्य टूटने की संभावना होती है। अब जब ऐसी स्थिति हो तो कहते हैं कि जो पत्नी है एक तरह से उसकी छोटी बहन के ही रूप में माना जाएगा, जो दूसरी पत्नी आएगी तो जन्म कुंडली का तीन घर आगे नौवां भाव। प्रिय दर्शकों, अब सवाल एक खड़ा होता है कि क्या जिसकी जन्म कुंडली का सप्तम भाव पीड़ित पूरी तरह से, जैसे तीन तीन विच्छेदात्मक ग्रह की दृष्टि, सप्तम में मंगल बैठे हैं, शनि की दृष्टि पड़ जाए, सप्तमस्थ मंगल पर शनि राहु इत्यादि दो से अधिक विच्छेदात्मक ग्रह की दृष्टि पड़ जाए, सूर्य की दृष्टि पड़ जाए, तो ऐसी अवस्था में दाम्पत्य विच्छेद की स्थिति उत्पन्न होती है। मैं पहले ही दोहरा चुका हूं कि फिर अगर विच्छेद ही होता है तो कुंडली मिलापक की चर्चा क्यों? विच्छेद के कई अर्थ हैं। अगर कुंडली मिलाकर के विवाह हो तो संभव है कि ऐसी अवस्था में पति पत्नी अपने कार्य से बहुत व्यस्त रहें, अलग अलग रहने का मौका उनको मिले, ये हो सकता है। लेकिन दूसरे विवाह की चर्चा यदि आ रही है तो जन्म कुंडली के नवम भाव से तो एक प्रश्न खड़ा होता है कि जिनकी कुंडली के सप्तम भाव की स्थिति पीड़ित है, दूसरा विवाह होगा तो वो सुखद होगा, और क्या दूसरे विवाह के लिए सप्तम भाव का विचार नहीं होगा? ये बिल्कुल गलत है। दूसरे नवम भाव से पत्नी के, जो दूसरी पत्नी आएगी उसके स्वभाव या पति के स्वभाव की चर्चा हो सकती है, लेकिन कहीं ना कहीं दाम्पत्य सुख का विचार सदैव, वो चाहे दूसरे नहीं चौदहवें विवाह का ही हो, कुंडली के सप्तम से ही होगा। ये बात कभी ना भूलें कि सप्तम भाव ही जया का भाव है, सप्तम भाव ही दाम्पत्य का भाव है। बाकी की परिस्थितियों को विचार करने के लिए भावार्थ भावों का जो सिद्धांत है वो लागू करके नवम भाव से विचार होगा, लेकिन सप्तम भाव ही दाम्पत्य का भाव रहेगा। अगर सप्तम भाव पीड़ित है तो आने वाले विवाह में भी कहीं ना कहीं परेशानी, और भाई दूसरा विवाह तो परेशानी का ही कारण माना जाएगा। अब बारी आती है कि क्या नवम भाव बहुत अच्छी स्थिति में हो तो दूसरे विवाह में कोई परेशानी नहीं आएगी?
अगर सप्तम भाव पीड़ित है तो दूसरा भाव, नवम भाव बहुत मजबूत होने से दूसरे विवाह में बहुत परेशानी तो नहीं कह सकता या विच्छेद तो नहीं कह सकता, लेकिन परेशानी तो तब भी रहेगी क्योंकि सप्तम भाव पीड़ित है। अब आगे हम बढ़ते हैं। प्रिय दर्शकों, एक और प्रश्न है जिसे मैं फिर से दोहरा दूं, आज का कार्यक्रम पूरी तरह से ज्योतिष को समझने वालों के लिए है। एक और प्रश्न होता है कि जब भाई दूसरी शादी होगी, दूसरा विवाह होगा, तो फिर संतति की भी चर्चा होगी, वो चर्चा कहां से होगी? तो कभी मत भूलिए कि जन्म कुंडली का पंचम भाव ही संतान को प्रदर्शित करता है और करेगा, परंतु दूसरी संतति के लिए जन्म कुंडली, चूंकि दूसरी पत्नी से, मैं फिर दोहरा रहा हूं, दूसरी संतति नहीं, दूसरी पत्नी से संतति के लिए कुंडली के नवम और साथ ही साथ आपके लग्न को देखा जाता है। अगर ये दोनों भाव पीड़ित होते हैं, यानी नवम पीड़ित होता है तो पहले तो दूसरा विवाह ही कष्टप्रद, अगर दूसरा विवाह हो जाए तो संतति होने में दिक्कत, अगर संतति हो तो भी उसको कष्ट या उससे अलगाव या विच्छेद की स्थिति। तो जन्म कुंडली का नवम और लग्न फिर ये दूसरी पत्नी से संतति के लिए देखा जाता है। यानी अगर आपको ये विचार करना हो, ज्योतिष में समझना हो कि दूसरी पत्नी है और दूसरी पत्नी से अगर संतति का हमें विचार करना है तो कहां से देखें, तो पंचम सदैव संतति का भाव रहेगा। यानी जातक की कुंडली में समझिए, अगर पहली पत्नी या दूसरी पत्नी, जातक को कितना संतान सुख मिलने वाला है, संतान सुख है भी नहीं, उसके लिए सदैव पंचम का ही विचार होगा। परंतु कुंडली दूसरी पत्नी से संतति के विचार के लिए आप नवम को भी देखिए और लग्न को भी, तब इससे आप दूसरी पत्नी से या दूसरे पति से संतति का विचार भलीभांति कर सकते हैं। आशा करता हूं आज जिस ज्योतिषीय सूत्र को, ये दिव्य महाप्रयोग था, लेकिन एक तरह से एक विषय था जिस पर मैं आपके सम्मुख आज से पूर्व कभी चर्चा नहीं किया था, तो मैंने कहा कि इस विषय पर भी चर्चा करके आपको अवश्य इससे अवगत कराना चाहिए। लेकिन याद रखिएगा, मेरा ये लाइन अभी भी मैं वहीं तटस्थ खड़ा हूं कि दूसरे विवाह का तो कोई मतलब ही नहीं, फिर कुंडली मिलापक का मतलब समाप्त हो जाएगा। तो वो तब ऐसी स्थिति कि मान लिया जाए कि कभी, जैसे अभी कोरोना जैसी स्थिति उत्पन्न हुई थी, अब ऐसी महामारी फैल गई जिसमें कुंडली से ज्यादा देश काल परिस्थिति काम कर रहा है, किसी की पत्नी की मृत्यु हुई तो फिर उस अवस्था में कुंडली का नवम भाव विचारणीय होगा, दूसरी पत्नी का विचार होगा। यानी पहली पत्नी से उसको कोई कष्ट नहीं था, अब अकस्मात कोई ऐसी भयावह दुर्घटना घटित हो गई। पत्नी की कुंडली में कई बार क्या होता है कि सामूहिक एक बस बस जा रही है, निसंदेह उसमें भी कहीं ना कहीं सामने वाले की, अगर एक सवाल उठता है ना कि बहुत सारे लोग बस में बैठे हैं, बस खाई में गिरी तो सबकी मृत्यु हो गई, क्या सबकी मृत्यु आई थी? तय है कि सबकी मृत्यु आई थी, इसमें कहीं कोई दो मत नहीं कि सबकी कुंडली में कहीं ना कहीं मारक के कुछ अंश विद्यमान थे। अब किसी का कुछ ज्यादा, किसी का कुछ कम, उसमें कुछ लोग घुन की तरफ पिस जाते हैं। तो यहां मैं बताना चाहता हूं कि इस परिस्थिति को अगर आप ध्यान में रख करके चलें तो आकस्मिक दाम्पत्य जीवन में कोई परेशानी नहीं थी, लेकिन पत्नी या पति की मृत्यु हो गई, तब उस अवस्था में कुंडली के नवम भाव को बाकायदा समझने का प्रयत्न करिए और उससे ही दूसरे विवाह का विचार करिए। चलिए चलते हैं राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली पर।
मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? गोचर कुंडली में चंद्रमा आज आपकी राशि से सप्तम में है और ये चंद्रमा पूरे दिन राहु के नक्षत्र में रहेंगे। देखा जाए तो प्रातःकाल थोड़ी देर के लिए मंगल के नक्षत्र में, लेकिन इसके पश्चात पूरे दिन राहु के नक्षत्र में गुरुवार का दिन है। तो मैं आपको दो तीन बातें समझाना चाहता हूं। पहले तो दिन के पूर्वार्ध को जरा भली भांति समझ लीजिएगा। दिन के पूर्वार्ध में कलह की स्थिति, घर में गृह कलह की संभावना, जीवन साथी से मतभेद या मनभेद, जीवन साथी को परेशानी या जीवन साथी के चलते चिंता, जीवन साथी के स्वास्थ्य में परेशानी, इसके चलते आज चिड़चिड़ा चिड़चिड़ेपन की स्थिति प्रातःकाल ही होगी। ये हुआ दिन का पूर्वार्ध। दिन के उत्तरार्ध में स्थिति ठीक है, कार्यक्षेत्र में सब कुछ ठीक है, कोई महत्वपूर्ण फैसला इत्यादि लेना चाहते हैं आप ले सकते हैं। लोन लेने के लिए प्रयत्नशील है तो सफलता आपको मिलेगी। मित्र की ओर से धोखा मिल सकता है तो जरा सचेत रहिएगा। आज अपनी कोई गुप्त बात, कोई समस्या किसी से शेयर मत करिए, समाधान नहीं बस केवल बदनामी मिलेगी। नौकरी के लिए अगर कहीं इंटरव्यू देने के लिए जा रहे हैं तो आज का दिन आपको सफलता दिलाने वाला है, आप सफल रहेंगे, अवश्य जाकर के इंटरव्यू दीजिए। बात व्यापारी वर्ग की कर लें तो व्यापारियों के लिए भी दिन का पूर्वार्ध अच्छा नहीं है। सो अगर पार्टनरशिप में व्यापार है तो आज पार्टनर से दिन के पूर्वार्ध में नहीं, दिन के उत्तरार्ध में बातचीत करिए। अगर कोई परेशानी है, कोई समस्या है, कोई मतभेद है, दूर होगा। आय पर कोई असर नहीं दिखाई पड़ रहा है, आय बनी रहेगी। छोटी मोटी समस्याएं आएंगी व्यापारियों के जीवन में भी, लेकिन समस्याओं का हल भी मिलता होगा रहेगा। बाहर के भोजन से आज आपको पूरी तरह से बचना है। दाम्पत्य जीवन सुख में नहीं दिखाई पड़ रहा है, वहां संबंध मधुर बनाए रखने का प्रयत्न करना है। और प्रेम संबंध की बात अगर कर ली जाए तो प्रेम संबंध में किसी पुरानी बात को लेकर के तनाव उत्पन्न होगा, मतभेद की स्थिति दिखाई पड़ रही है। तो कुल मिलाकर के देखा जाए तो ऐसा रहने वाला है मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन। विद्यार्थियों के लिए आलस्य भरा, थकान की स्थिति महसूस होगी, मन पढ़ाई से भागेगा। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो जीवन साथी के ही स्वास्थ्य का आपको आज विशेष रूप से ख्याल रखना है, उन्हीं के स्वास्थ्य में परेशानी होगी। आज मेष राशि के जातक बस अपने जीवन साथी को कुछ उपहार स्वरूप, कोई जरूरी नहीं कोई बड़ी चीज, छोटी चीज भी दे दें, अच्छा रहेगा। लकी अंक आपके लिए एक और लकी कलर आपके लिए आज क्रीम है। निवेश इत्यादि करते हैं तो जानकार की राय से कीजिएगा। वृषभ के जातकों की यदि हम बात करें तो गोचर कुंडली की स्थिति आज आपके लिए बहुत अच्छी है, बल्कि मैं ये कह सकता हूं कि पूर्णतः सफलता प्रदायक रहने वाला है दिन। जबरदस्ती कहीं नहीं करनी, लोग आपकी बात को स्वयं सुनेंगे, आपको जिद नहीं करना, जबरदस्ती नहीं करनी। आय के रास्ते बनते दिखाई पड़ रहे हैं, एक से अधिक आय के रास्ते बनेंगे। नौकरी पेशा, व्यापारी वर्ग दोनों के लिए मैं दिन को बहुत बढ़िया कहूंगा। अगर कहीं कोई तनाव की स्थिति है, मतभेद है, कहीं कोई द्वंद्व है, तो उस जगह पर आपकी जीत है। जो भी काम करेंगे आज बहुत अलग ढंग से और जबरदस्त करेंगे। अधिकारियों को, अधिकारी वर्ग से सफलता, सहयोग मिलने वाला है नौकरी पेशा लोगों के लिए। व्यापारियों के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। व्यापार को लेकर के कोई यात्रा करनी चाहते हैं तो करिए, परंतु वाहन सावधानी से चलाइएगा। आज छोटी मोटी दुर्घटना की भी संभावना है। और हाँ, एक बात ध्यान रखिए, वैसे तो किसी भी तरह के प्रतिद्वंदिता में, लड़ाई झगड़े, वाद विवाद में जीत आप ही को मिलेगी, पर आपको प्रयास यही करना है कि जितना हो सके ऐसे चीज से बचिए। अगर आर्थिक तंगी से जूझ रहे हैं तो राय आय के नए रास्ते बनेंगे।
आज वृषभ राशि के जातकों के लिए दिन ठीक है, कोई भी गैर कानूनी काम आप ना करें। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में कोई परेशानी तो नहीं है, कुछ मानसिक अशांति और दुर्घटना की संभावना, तो इसको लेकर के सचेत रहिएगा। कोई नया कार्य इत्यादि प्रारंभ करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं। विद्यार्थियों के लिए जबरदस्त रहने वाला है दिन, विशेष करके जितने भी प्रतियोगी परीक्षा के विद्यार्थी, मैनेजमेंट फील्ड के विद्यार्थी, सेना, मिलिट्री, पुलिस से संबंधित क्षेत्र के विद्यार्थियों के लिए दिन बहुत अच्छा। और बाकी स्वास्थ्य में दुर्घटना है तो ख्याल रख लीजिएगा, बाकी कहीं कोई दिक्कत नहीं। आज वृषभ राशि के जातकों के लिए लकी अंक आपके लिए आठ है और लकी कलर आपके लिए आज हरा। सभी वृषभ राशि के जातक आज घी का दिया देवी के मंदिर में जाकर के जलाएं, लाभ रहेगा आपको। और बात यदि हम मिथुन की करें तो मिथुन के जातकों के लिए भी दिन बढ़िया है। आत्मविश्वास में वृद्धि होगी और वृद्धि हो क्यों ना, धन लाभ के रास्ते बनते दिखाई पड़ रहे हैं। लाभ का नया जरिया प्राप्त होता दिखाई पड़ रहा है। विशेष करके पार्ट टाइम जॉब के लिए यदि प्रयत्नशील थे तो समझ लीजिए आपका ये काम बनने वाला है, आपको सफलता मिलने वाली है। कार्यस्थल पर देखें तो दिन अच्छा है, बस आपको इतना ध्यान रखना है कि जल्दबाजी में कोई काम नहीं करना। जल्दबाजी में किए गए काम के कारण आपको परेशानी होगी। जहां भी रहिए अपना व्यवहार संतुलित रखिए, आपके व्यवहार से लोग क्षुब्ध हो सकते हैं। व्यापारियों की बात करूं, बहुत अच्छा रहने वाला है दिन। व्यापारिक दृष्टिकोण से दिन धन लाभ प्रदान कराने वाला है। तो वहीं कार्यस्थल पर आपको आज क्रोध नहीं करना, बॉस का अपमान नहीं करना, किसी की चुगली नहीं करनी है आपको। दाम्पत्य जीवन मधुर रहने वाला है, पर प्रेम संबंध के लिए दिन ठीक नहीं है। प्रेम संबंध में मतभेद, किसी पुरानी बात को लेकर के मनभेद। विद्यार्थियों को मेहनत के अनुकूल सफलता मिलेगी। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में परेशानी दिखाई पड़ रही है। विशेष करके मसालेदार भोजन से आपको बहुत ज़्यादा बचना है। अल्कोहल वगैरह या कोल्ड ड्रिंक वगैरह करते हैं तो इससे आपको बचना है। पेट जन्य रोग की प्रबल संभावना दिखाई पड़ रही है। आज किसी जरूरतमंद को आप भरपेट भोजन कराइए, अच्छा भोजन, सुस्वादु भोजन। लकी अंक आपके लिए पांच, लकी कलर आपके लिए सफेद है। निवेश भी आप करें। तो वहीं कर्क के जातकों की बात करें तो दिन बहुत सुखद नहीं है। दिनचर्या कहीं ना कहीं अस्त व्यस्त दिखाई पड़ रही है। कोई बड़ा परिवर्तन करने की सोच रहे हैं, कोई नया कार्य शुरू करने की सोच रहे हैं, आपको रुकना चाहिए, दिन अच्छा नहीं है। परिवार के साथ भी आज बहुत अच्छा नहीं दिखाई पड़ रहा है, घर घर में कलह की स्थिति बनी रहेगी। आज कहीं ना कहीं आप अपने रिश्तों के प्रति ईमानदार अपने आप को नहीं रख पाएंगे। संयम रखना होगा, वाणी पर नियंत्रण रखना होगा। शाम होते होते परिस्थितियां और बदल सकती हैं, विभत्स हो सकती हैं। माता के स्वास्थ्य में परेशानी आएगी। अचल संपत्ति से संबंधित कोई कार्य जिसे खरीदने वाले हैं, जल्दबाजी मत करिए, नहीं मुसीबत में पड़ेंगे। व्यापारियों की बात करूं तो आपके लिए भी आज के दिन को मैं बहुत अच्छा नहीं कहूंगा। हालांकि जो लोग सरकारी नौकरी कर रहे हैं उनके लिए दिन ठीक है। तो कुल मिलाकर के दिन को ठीक ठीक कहा जाएगा, बहुत अच्छा नहीं है, क्योंकि सभी लोग सरकारी नौकरी वाले नहीं हैं। बहुत सोच समझ करके ही आपको कोई काम करना है, कहीं कुछ बोलना है। जीवन साथी से भी तालमेल बैठता नहीं दिखाई पड़ रहा है, माता के साथ तालमेल बैठता नहीं दिखाई पड़ रहा है, संबंध में कुछ ना कुछ गड़बड़ी दिखाई पड़ रही है, नोकझोंक की स्थिति है। और विद्यार्थियों के लिए भी मैं मन आपका पढ़ाई में लगते नहीं देख रहा हूं। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में परेशानी है, माता को जोड़ों के दर्द से और परेशानी होने वाली है या परेशानी पहले से तो और बढ़ने वाली है। लकी अंक आपके लिए आज एक है, लकी कलर आपके लिए आज लाल। निवेश आपको नहीं करना। और जितने भी कर्क राशि के जातक हैं आज माता पिता का आशीर्वाद लें, उनके साथ संबंध को मधुर रखने की कोशिश करें। पहली राशि सिंह की बात कर लेते हैं। दिन अच्छा है, निवेश कर सकते हैं। कार्य क्षेत्र में कोई बड़ा परिवर्तन करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं, कोई नया कार्य प्रारंभ करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं। लोगों से मिलने जुलने के लिए, बातचीत करने के लिए, कोई बड़ी डील फाइनल करने के लिए दिन अच्छा है। सरकारी नौकरी वाले हैं बढ़िया, प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए भी बहुत बढ़िया। आज जीवन साथी से भी सहयोग मिलेगा और कार्यक्षेत्र में जो भी जहां है उससे आपको सहयोग मिल जाएगा। धन संबंधी मामलों में यदि कोई चिंता आपकी है तो समझ लीजिए कि वो चिंता आपकी दूर होने वाली है। धन संबंधी मामलों के कारण कोई काम नहीं रुकेगा, भाग्य का पूरा पूरा साथ मिलेगा। पिता के स्वास्थ्य को लेकर के चिंता रहने वाली है। नौकरी पेशा लोगों के लिए आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। व्यापारियों के लिए भी दिन ठीक है। कार्यस्थल पर काम थोड़ा ज्यादा होगा, लेकिन घबराइए मत, परेशान मत होइएगा, तनाव मत पालिएगा। दिन अच्छा है और इसे शांति से निकलने दीजिए। आज का दिन कुछ देकर के ही जाएगा, फायदा देकर के जाएगा। व्यापार में भी तेजी दिखाई पड़ रही है। कोई बड़ी डील करनी है, कोई बड़ा सौदा है, आज उसके लिए दिन अच्छा है। ऋण से मुक्ति के लिए अगर प्रयत्नशील हैं तो भी आज का दिन आपको सहयोग कराने वाला है। बिना सोचे विचारे किसी से कोई वादा मत करिएगा। जीवन साथी के साथ दाम्पत्य जीवन सुखद, प्रेम संबंध के मामले में दिन बढ़िया और विद्यार्थियों के लिए अत्यंत श्रेष्ठ। यानी कुल मिलाकर के सिंह राशि के जातकों के लिए दिन अत्यंत श्रेष्ठ दिख रहा है। और बात यदि आपके स्वास्थ्य की करें तो स्वास्थ्य में पिता के स्वास्थ्य के अलावा कोई स्वास्थ्य से संबंधित परेशानी मुझे नहीं दिखती है, तो सब कुछ ठीक है। लकी अंक आपके लिए आज तीन, लकी कलर आपके लिए आज पीला। हनुमान चालीसा का बस पाठ करिए, इसी से दिन अच्छा हो जाएगा और आपका निवेश भी आप कर सकते हैं। कन्या के जातकों को वाणी पर नियंत्रण रखना होगा। हनुमान जी के मंदिर में जाकर के आज हनुमान जी का दर्शन करें कन्या राशि के जातक, और हनुमान जी के मंदिर की प्रदक्षिणा करें। जल्दबाजी में बिना विचारे कोई निर्णय न लें, दूसरों को नीचा दिखाने के लिए कोई काम न करें। आज किसी करीबी मित्र से धोखा मिलने की संभावना या आपकी कोई गुप्त बात सार्वजनिक होने की संभावना, यानी कि अलग तनाव और समस्या की स्थिति व्याप्त होते दिखाई पड़ रही है। दोहरा देता हूं कि जो भी काम है बड़ा सोच समझ करके करिएगा, जल्दबाजी मत करिएगा। नौकरी पेशा लोगों के लिए वैसे दिन ठीक है, कोई अतिरिक्त परेशानी तो नहीं दिखाई पड़ रही, पर पहले से अगर परेशानी चली आ रही थी तो ये परेशानी यथावत रह सकती है या बढ़ सकती है। कोई गैर कानूनी काम ना करें, एक्स्ट्रा इनकम पाने के प्रयत्न में भी कोई गलत कार्य न करें, नहीं तो आप मुसीबत में पड़ेंगे। व्यापारियों के लिए भी दिन को मैं सामान्य कहूंगा, व्यापार में कहीं ना कहीं छोटी मोटी परेशानियां हैं। कोई नया कार्य प्रारंभ करने से आज आपको बचना चाहिए। परिवार का साथ कम ही मिल पाएगा। यात्रा सावधानी के साथ करिएगा। मद्यपान मांसाहार से जितना हो सके दूरी बना करके रखिएगा। जल्दबाजी में किसी भी तरह का फैसला आपको नहीं लेना है। जीवन साथी के स्वास्थ्य की चिंता रहेगी। तो कुल मिलाकर के देखा जाए तो आज का दिन कन्या राशि के जातकों के लिए बहुत अच्छा नहीं कहा जाएगा। विद्यार्थियों के लिए भी मन अशांति ही उत्पन्न कराने वाला है, पढ़ाई में मन कम लगेगा और स्वास्थ्य में परेशानी है आपके, तो खान पान पर भी आपको बहुत ज्यादा नियंत्रण रखना है। जिनको रक्तजन्य बीमारियां रहती हैं वो अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ख्याल रखें। लकी अंक पांच, लकी कलर आपके लिए आज पर्पल है।
तुला के जातकों की यदि हम बात करें तो गोचर कुंडली की स्थिति आपके पक्ष में है। दिमाग आज आपका जबरदस्त काम करेगा, या यूं कह लीजिए कि आपके दिमाग में एक के बाद एक आइडियाज ऐसे ऐसे उत्पन्न होंगे जिससे जिस पर काम करके आपको फायदा मिलने वाला है। संतान पक्ष से कोई खुशखबरी, परंतु प्रेम संबंध में परेशानी, भाग्य का साथ मिलेगा। कार्यक्षेत्र में कोई भी ऐसा कार्य नहीं है जो आप अपने हाथ में लें आपका कार्य पूरा न हो। आपकी महत्वाकांक्षा आज पूर्ण होते दिखाई पड़ रही है, बस कोशिश में कोई कमी न छोड़िए। परंतु आज अपने दिमाग का इस्तेमाल किसी को नीचा दिखाने, किसी को परेशान करने, किसी को दुखी करने के लिए मत करिए। आज अपने दिमाग का इस्तेमाल आप अपने आप को आगे बढ़ाने के लिए, जरूरत पड़ने पर किसी और की मदद के लिए अपने दिमाग का इस्तेमाल करिए। व्यापारियों का व्यापार बढ़ेगा, धन लाभ होगा। साझेदारी में व्यापार करते हैं तो साझेदार से जरा सचेत रहिएगा, मतभेद हो सकता है, षड्यंत्र की भी बू आ रही है। जरूरत से ज्यादा मत बोलिए, कहाँ बोलना है और कहाँ नहीं बोलना इस बात का भलीभांति विचार करिए। दाम्पत्य जीवन आपका सुखद ही दिखाई पड़ रहा है, परंतु जीवन साथी के स्वास्थ्य का ख्याल रखना है। और बात यदि विद्यार्थियों की करें तो मन पढ़ाई में लगाइए, हालांकि मन भटकेगा जरूर, पर प्रतियोगी परीक्षा के विद्यार्थियों को सफलता मिलेगी अगर आप प्रयत्न करें। और स्वास्थ्य के मामले में वैसे तो सब कुछ ठीक दिखता है, पर जीवन साथी के स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा। जीवन साथी के स्वास्थ्य में थोड़ी परेशानी दिखती है। लकी अंक आपके लिए आज पाँच है, लकी कलर आपके लिए आज पीला। और सभी तुला राशि के जातक आज फल का दान ले जाकर के मंदिर में करें, इससे आपको फायदा मिलेगा। कोई भी फल दान करिए। वृश्चिक के जातकों को आज सचेत रहना है। आज लोग आपसे नाराज हो सकते हैं, व्यर्थ धन बर्बादी की संभावना। वाहन चलाते समय बहुत सावधानी की आवश्यकता है। दिन बहुत अच्छा दिखाई नहीं पड़ रहा। परिवार के साथ भी मतभेद की स्थिति दिखाई पड़ रही है। पैतृक संपत्ति को लेकर के अगर विवाद है तो वो विवाद और उग्र रूप ले सकता है। कार्यस्थल पर जल्दबाजी न करें। अगर टीम वर्क कर रहे हैं तो जरूरी नहीं है कि आप ही अग्रणी रहें, कोई और भी अग्रणी हो तो भी आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। काम पर ध्यान दीजिए। व्यापारियों की बात करूं तो व्यापार से संबंधित छोटी मोटी परेशानियां हैं, कोई ना कोई कानूनी विवाद अड़चन भी आज पूरे दिन बना रहने वाला है। जीवन साथी की सलाह आपके लिए लाभप्रद हो जाएगी। कोई गैर कानूनी काम न करें। वाहन चलाते समय सावधानी तो बरतनी है, अपना वाहन किसी को उधार नहीं देना है। पारिवारिक जीवन में आज धैर्य की बहुत आवश्यकता पड़ेगी। सबकी बात को सुनिए और जहां की समस्या है उसको वहीं छोड़ करके आगे बढ़ जाइए। जीवन साथी के साथ जितना हो सके मधुर व्यवहार करने का प्रयत्न करिएगा। लव लाइफ में लव लाइफ में भी उतार चढ़ाव की स्थिति दिखाई पड़ रही है। और विद्यार्थियों की बात करूं तो मन पढ़ाई में नहीं लगने वाला है, यानी पढ़ाई के दृष्टिकोण से भी आज के दिन को मैं बहुत अच्छा नहीं कहूंगा। एक्स्ट्रा चीजों में एक्स्ट्रा एक्टिविटी ही आपकी जारी रहने वाली है। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में भी परेशानी है। किसी भी तरह की लापरवाही स्वास्थ्य को लेकर के न करिए, नहीं तो रोग और बड़ा हो सकता है। बल्कि अगर पहले से परेशानी है सचेत रहिए।
आज सभी वृश्चिक राशि के जातक पीपल वृक्ष की जड़ को जल से सींचे। लकी अंक तीन, लकी कलर आपके लिए सफेद है, निवेश से आप बचें। तो धनु की बात कर लेते हैं। धनु के जातकों के लिए दिन बहुत अच्छा है, लाभप्रद। कठिन से कठिन परिस्थिति भी आज आपके सम्मुख नतमस्तक होने वाली है, यानी परिस्थितियों को आप अपने पक्ष में करेंगे, वो चाहे कितनी भी आपके विपरीत क्यों ना हो। हर तरह की समस्या खत्म होती दिखाई पड़ रही, कोई बड़ा फायदा आपको मिलने वाला है। दिन अच्छा है, सोचा हुआ काम पूर्ण होता दिखाई पड़ रहा है। यूं समझ लीजिए कि एक नई ऊर्जा का संचार होगा, नई नौकरी, नौकरी में प्रमोशन, यानी अच्छे नौकरी के ऑफर आज आपको प्राप्त होते दिखाई पड़ रहे हैं। बेरोजगार हैं तो भी दिन अच्छा है। व्यापारियों के लिए आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। हर तरह से दिन लाभप्रद है। जमीन जायदाद से संबंधित यदि कोई काम है या ऐसे कार्य में कोई समस्या है तो समस्या का शीघ्र समाधान होने वाला है। बिना सोचे समझे बोलना, अपने मन की बात हर किसी से शेयर करना, इससे आपको बचना चाहिए। प्रेम संबंध के मामले में दिन ठीक है, बस प्रेमी का अपमान न करें या कोई ऐसी बात न बोलें जिससे प्रेम संबंध में तनाव उत्पन्न हो। दाम्पत्य जीवन सुखद। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन अत्यंत श्रेष्ठ रहने वाला है। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो बस खान पान पर आपको अपने नियंत्रण रखना है, बाकी स्वास्थ्य में कहीं कोई परेशानी नहीं है। आज केसर का तिलक अपने माथे पर बस लगा लें, इसी से आपका दिन हर तरह से बढ़िया होगा। लकी अंक आपके लिए आज चार है, लकी कलर आपके लिए आज बैंगनी। निवेश भी करिए। मकर के जातकों की हम बात कर लेते हैं। बढ़िया है दिन आपके लिए भी। जो कार्य आप करने की सोच रहे हैं, सोचा हुआ कार्य वक्त पर पूर्ण होता दिखाई पड़ रहा है। आज का कार्य आज ही करिए, कल पर मत टालिए। परिस्थितियां आपके पक्ष में दिखाई पड़ रही हैं, उसका आपको भरपूर लाभ मिलने वाला है। कार्यस्थल पर दिन आपका बहुत बढ़िया ज्यादा दिखाई पड़ रहा है, परंतु एक मूल मंत्र याद रखना है, वो है विनम्रता। सबके साथ विनम्रता से पेश आइए, सहयोगपूर्ण भावना के साथ आगे बढ़िए तो दिन ज्यादा से ज्यादा आपको लाभ देगा। उच्चाधिकारी भी आज आपसे संतुष्ट रहने वाले हैं या यूं कही कि आपसे प्रभावित रहने वाले हैं। सरकारी नौकरी करने वालों के लिए आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। प्राइवेट सेक्टर से जुड़े लोगों के लिए भी दिन बढ़िया है। नौकरी में यदि कोई विशेष परेशानी या विघ्न बाधा उपस्थित हो गई थी तो उससे आज आपको मुक्ति मिलेगी। व्यापारियों के लिए दिन बहुत बढ़िया है। योजना बनाकर के काम करें तो दिन और अच्छा लाभ देगा। जरूरत से ज्यादा टेंशन मत पालिए। धनलाभ के दृष्टिकोण से दिन कहीं खराब नहीं दिखाई पड़ रहा, लाभ हो रहा है, काम बनता दिखाई पड़ रहा है। सोच समझ करके बोलना होगा, धैर्य बना करके आगे बढ़ना होगा। लव लाइफ ठीक है, दाम्पत्य जीवन पूरी तरह से सुखद। पार्टनरशिप में व्यापार है तो भी बढ़िया। पैसा अगर कहीं फंसा हुआ तो वो पैसा वापस आता दिखाई पड़ रहा है। तो यानी कुल मिलाकर के देखें तो मकर राशि के जातकों के लिए दिन अच्छा है। करियर को लेकर के अगर कोई चिंता थी, कोई परेशानी थी तो वो चिंता परेशानी दूर होगी। करियर को लेकर के आपने कोई योजना बना रखी थी, उस योजना पर काम करिए। धन संबंधी मामलों में यदि कोई चिंता थी तो वो चिंता दूर होगी, धन लाभ होगा। विद्यार्थियों के लिए दिन अत्यंत श्रेष्ठ। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में कहीं कोई विशेष परेशानी नहीं दिखाई पड़ रही है। पूर्व से यदि कफ जन्य रोग की स्थिति थी तो जरा अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा और आज पंचाक्षर स्तोत्र का पाठ अवश्य करिएगा। लकी अंक आपके लिए पांच, लकी कलर आपके लिए जामुनी है। निवेश करिए।
कुंभ के जातकों के लिए दिन भाग्य प्रदायक है। आज जितने भी कुंभ राशि के जातक हैं, राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करें, दिन इससे और ज्यादा सकारात्मक और सहयोगात्मक हो जाएगा। कदम आगे बढ़ाते चले जाइए। वो सभी कार्य जिसे आज आप करने के लिए अपने हाथ में ले रहे हैं, वो सभी कार्य आपके पूर्ण होते दिखाई पड़ रहे हैं। यूं समझ लीजिए कि अगर रास्ता बंद था तो रास्ता साफ होता दिख रहा है। सफलता के प्रबल योग बन रहे हैं। नौकरी पेशा बहुत बढ़िया, करियर में अगर कोई चिंता थी, कोई परेशानी थी तो वो दूर होगी। सकारात्मक विचारधारा के साथ, जैसा मैंने कहा, राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करके दिन को आगे बढ़ाइए, नए रास्ते की तलाश शुरू करिए, काम बनेगा। व्यवसायियों की बात करूं तो व्यवसाय बहुत बढ़िया चलने वाला है। कहीं पैसा फंस गया था, वो पैसा आज आपको वापस मिल सकता है अगर आप प्रयत्न करें। आर्थिक रूप से आपको मैं सुदृढ़ होते देख रहा हूं। आज अपने शत्रु का भी अपमान न करें, इस बात का ख्याल रखें और जल्दबाजी में अति उतावलेपन में आकर के कोई निर्णय न लें। लव लाइफ के दृष्टिकोण से आज के दिन को मैं बहुत अच्छा कहूंगा। लव लाइफ के दृष्टिकोण से दिन बढ़िया है। जीवन साथी की भावनाओं का और प्रेमी की भावनाओं का आपको पूरी तरह से सम्मान करना चाहिए। विद्यार्थियों की बात करूं तो बहुत बढ़िया रहने वाला है दिन। विशेष करके अगर आप किसी प्रतियोगी परीक्षा के विद्यार्थी हैं तो दिन अत्यंत श्रेष्ठ है। और स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो स्वास्थ्य के मामले में भी आज कोई विशेष चिंता नहीं है। पिता के स्वास्थ्य में अगर पूर्व से कोई परेशानी थी तो उनके स्वास्थ्य का ख्याल रखिए। उनको पेट से संबंधित कोई परेशानी, पेट में, में दर्द इत्यादि से संबंधित कोई परेशानी हो सकती है। लकी अंक पांच, लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। निवेश करें आप। मीन के जातक निवेश ना करें। दिन मानसिक अशांति और परेशानियों को देने वाला है। आज सबसे पहले तो प्रातःकाल केसर का तिलक लगा लीजिएगा, माथे पर भी और जुबान पर भी। कोई बड़ी समस्या थी, कोई उलझन, वो सुलझ सकती है आपके प्रयत्नों से। आज व्यर्थ की प्रतिभा दिखाने की आवश्यकता नहीं है। जहां जरूरत हो, जितनी आवश्यकता हो उतना ही कार्य। छोटी मोटी समस्याएं, रुकावटें, बाधाएं आज पूरे दिन आती रहेंगी। कार्य में बाधा उत्पन्न होता साफ साफ दिख रहा है। जहां भी रहिए, हर किसी के साथ संबंध को मधुर बनाने की कोशिश करिए। व्यापारी वर्ग की बात करूं तो आज कुछ ऐसी आकस्मिक परेशानियां उत्पन्न होने वाली हैं जिससे लाभ में गिरावट आएगी। काम बनता बनता बिगड़ जाएगा। वाणी पर नियंत्रण बेहद आवश्यक है। लापरवाही के कारण परेशानी होने वाली है। यात्रा करने से आपको बचना चाहिए। छोटी मोटी विघ्न बाधाएं आज पूरे दिन आएंगी। धन फंसेगा, पैसा कहीं फंस जाएगा, सुधार देने से बचिए। लव लाइफ के मामले में भी आज के दिन को मैं बहुत अच्छा नहीं कहूंगा। हालांकि जीवन साथी का साथ आपको मिलेगा, ये अच्छा है आपके लिए। और बात यदि विद्यार्थियों की करें तो आप किसी भी फील्ड के विद्यार्थी हैं, दिन बहुत अच्छा रहने वाला है। स्वास्थ्य में थोड़ी परेशानी हो सकती है, खान पान पर नियंत्रण अवश्य रखिएगा। लकी अंक आज मीन राशि के जातकों के लिए देखा जाए तो आठ है और लकी कलर आपके लिए आज केसरिया है। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए आज आपके पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।